आसामनेकों वीवर्ज, वेल्कम टू माइप्लान्ट वर्ड वीवर्ज, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ विंटर फ्लार्स की कुछ सीडलिंग शेयर करूँगी जो कि मैंने नर्सरी से पच्रेज की हैं वीवर्स मैंसे तो विंटर के मोस्टी फ्लार्स को मैं सीड से खुदी घर पे ग्रो करती हूं लेकिन इस तफ़ा सीड ग्रो करने के टाइम पर मैं चुक्के मुल्क से बाहर थी तो इसलिए सीड ग्रो नहीं कर सकी तो मैंने अब नर्सरी से ये सारी सीडलिंग्स बाइ की हैं कि बेवर्स नर्सरी पर में सीडलिंग्स लएने गई तो वहां पर सीडलिंग्स में सबसे अटर्क्टिव चीज थी जो उट्रेकटिव फ्लार्स थे ती वह फार्स इनका नाम है अलायसर्स एक तो यह बहुत ही खुब सूब्सूर्स और यह थे तें-च्प्लावर्स आहए यह बहुत ही खुब्सूरत हैं और स्वीट सेंटेट से हैं इन प्लांट्स को पॉट्स में हैं यारियों में ग्राउंड कवर के तौर पर असानी से ग्रोव किया जा सब्सक्ता है मैं तो पर आपके सारशा करोगी तो पर इसके बाद जो नें प्लांट मैंनें परचेस किया है वह यह वला प्लांट यह है मिसमबरी एंथिमम यानि कि जैसे आइस प्लांट इस आइस प्लांट भी चाहा जाता यह भी बहुत ब्लांट है और इसकी पतियां ऐसी होती है कि जैसे इन पर बरफ पड़ी हो इसलिए से आइस प्लांट कहाजाता है अब इसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट मेंने प्रचेस किया है वह यह देलिया के सीड हैं यह देखिए इस पॉट में पांच से टेल्या के प्लांट है देलिया को सीज से ग्रोप किया जाता है और बहुत सूर प्लांट होता है, फेबरी मार्च तक इसमें ब्लूमेंग होती रहती है, इसके बाद जो नेक्स प्लांट है, वो है ये वारी घास की पत्म जैसा दिखने वाला प्लांट, जिसे कार्नेशन कहते हैं, इसको भी सीज से और कटिंग से आसानी से ग्रो किया सकता है, और इस पर मार्च अप्रल तक कफी अच्छी ब्लूमिंग होती है, सिंगल और डबल पैटिल्स में इसके फूल आते हैं, और बहुत उपसूरा लगता है, बहुत धेरों फूल आते हैं, कफी अच्छा ग्रो करने अलेख को वाला और लॉंग लास्टिंग हर डी इजी तो घ्रो प्लान्ट है, इसके बाद, जो नेक्स सिजलिंग में ली है वो है फ्लोक्स की, यह भी विन्ट्र का एक उपसूरा फ्लावर भी प्लांट है, इसके फूलों की शेप विनका की तरह होती है, जैसे विनका की फ और कुछ तो सेंटर में ये बड़ा सा कोई गहास फुसी है जड़ी बूती है किलावे इस में कफी सीडलेंगे हैं तक पूलांट है यह भी विंटर में आपकी कार्डन के लिए नेक्स्ट जो सीडलिंग है यह है गोडेशिया की गोडेशिया के जो स्टेम होती है वो रेट से कलर की होती है इससे सटन फ्लार भी खा जाता है इसके भी कफी सरी प्लांट है इस बॉट में और ये भी कफी रंगों में आता है लो मेंटेनिस प्लांट है और इसके बाद जो नेक्स प्लांट है वो है ये एंटी राइनम का एंटी राइनम या जिसे हम स्नैप ड्रेगन या फिर डॉब फ्लार भी कहते हैं लास्ट यह दी मैंने इस पर एक वीडियो आप लोंक से शेयर की है यह देखिए विवेस रोडेशिया के और एंटी रायनम के लीफ्स की शेप काफी मिलती चुलती है इसके भी फूल एंटी रायनम के फूल फेबरी मार्श तक आते रहते हैं बहुत अबसूरत फूल होते हैं इसके पाद जो नेक्स्ट सीडलिंग है वो है वर्बीना वर्बीना को लगाना बहुत ही असान है और यह बहुत ही जल्दी ग्रो करते हैं वर्बीना को भी सीड से और कटिंग से आसानी से लगाया जा सकता है इसमें भी छुटे-छुटे से फूल आते हैं गुच्छों की शकल में और एक अच्छी बात यह है कि इसके फूल काफी लंबे अर्से तक खिले रहते हैं हैं यह प्लांट बहुँ खुब सूरत लगता है मैं अपने गार्डन में से फ इसके बाद जो नेक्स प्लांट है वो है स्टॉक स्टॉक इसमें एक स्टैम निकलती है और उस पर फूल खिलते हैं इसके फ्लावर्स जो होते हैं वो भी फ्रेग्नेंट होते हैं फ्लावर्स की लाइफ भी काफी लंबी होती है इस पर भी मेरी एक वीडियो है जिसका लिं और लास्त यह तो वाइट कलर में थे इस साल देखते हैं अब इसमें कौन से कलर्स के फ्लार्स आते हैं बहुत अच्छे फूल होते हैं इसके भी और कफी देर तक खेले रहते हैं लंबी लाइफ पले हैं इसके बाद यह नेक्स्ट एक प्लांट है यह कोई सीडलिंग नहीं है यह है अजूगा अजूगा मोहागनी यह इसके एक शरब है जो के ग्राउंड कवर के तो पर ग्रो की जाती है यह प्लांट मुझे बहुत अबसूरत लगा इसमें यह दिखे इस ताह से रनर्स हैं जैसे के स्पाइडर प्लांट के रनर्स होते हैं बिल्कुल इसी तरह से और इसके जो लीवस है वह उपर से इस तना के और नीचे से ग्रीन कलर के यह वहां पर सीडलिंग वाली जगह पर तो नहीं पढ़ा था अलग से एक पॉट में था तो मैं समझी कि यह भी कुछ सीडलिंग है तो जब मैंने उसे पता किया तो पता चला कि नहीं यह जूगा का प्लांट है सो वीवर्स यह सारी वह सीडलिं के मेरे फ्लार्ज के हैं मेरे पस्पड़े हैं जिन में हॉली होक है पैंजी के हैं कुछ सीड सिनिनेरिया के हैं और एक दो हैं निस्ट्रिशियम के हैं वो सारे सीड मैं अब भी ग्रो करूंगी तो इन्शाला पिर वो उसको कैसे ग्रो करेंगी हमकी सीडलिंग कैसे त्यार ह होगी वो भी आपसा शेयर करूंगी आई हो वीवर्स आपको यह मेरी परचेज सीडलिंग की जो अच्छी लगी होगी और आपने भी अगर सीड्स ग्रो नहीं किये सीजन तो यह बेस्ट टाइम है नर्सरी से सीडलिंग परचेज करने का तो आप भी जाएं और अपने यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इससे लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फ़र होचेंग